स्टॉक्स हैं जहां पे खबरें आई हैं और उन पे एक्शन भी देखने को मिल रहा है। रोज की तरह पूरी लेकर हमारे साथ हमारी सहयोगी पूजा त्रिपाठी जुड़ चुकी हैं। पूजा बताइए।
जी, Vedanta पर नजर रखिए, इससे जुड़ी खबर आ रही है कि इनकी यूके की जो कंपनी है, पेरेंट कंपनी Vedanta Resources ने ग्रॉस डेट में कमी की और 6.4 बिलियन डॉलर अब इनके कर्ज पहुंच चुका है और मई और जून में लोन और बॉन्ड का भुगतान भी किया है। अब ग्रॉस डेट को शून्य तक पहुंचाने का इनका लक्ष्य है। इसके अलावा UCO Bank से भी जुड़ी खबर आ रही है। ashwani kumar तीन साल के लिए एमडी और सीईओ नियुक्त कर दिए गए हैं। पूनावाला फिनकॉर्प यहाँ पर हाउसिंग फाइनेंस आर्म की बिक्री के लिए आरबीआई की मंजूरी मिल चुकी है कंपनी को, तो स्टॉक से भी जुड़ी खबर आई थी। हिमाद्री स्पेशलिटी से जुड़ी सुबह खबर आई कि कंपनी ने सिकोना बैटरी टेक्नोलॉजीज में करीब 10 ऑस्ट्रेलियन 10 मिलियन ऑस्ट्रेलियन डॉलर का निवेश किया और इसके जरिए करीब करीब 12.79% हिस्सेदारी कंपनी में खरीद ली है। स्टॉक में सुबह से ही हम देख रहे हैं अच्छी मजबूती है और रतन एंटरप्राइज भी एक स्मॉल कैप कंपनी है। यहाँ पर रिवोल्ट मोटर्स जो कि कंपनी की सब्सिडरी है, आ, पूरे भारत में आ, करीब 11 नए डीलरशिप इनके खोलने की योजना है। तो आज इन सब के चलते आ, ये तमाम स्टॉक्स फोकस में और ज़्यादातर छोटे मझौले कंपनियों से जुड़े यहाँ पर खबरें आज निकल कर आ रही हैं।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया पूजा ये पूरी लिस्ट हमारे दर्शकों के सामने रखने के लिए। तो कई सारे स्टॉक्स हैं जहां पे हम एक्शन देख रहे हैं, पर आगे बढ़ते हैं कुछ और सेक्टर्स पे बात करें तो कल भी हम चर्चा कर रहे थे शो में IT counters की, जहां पे मार्केट में बहुत एक्साइटमेंट नहीं था, बट ये सभी काउंटर्स जैसे HCL tech ले लीजिए, TCS और साथ ही साथ विप्रो जैसे कुछ काउंटर्स थे जो कि उछाल दिखा रहे थे। और आज भी हम देखें तो निफ्टी के टॉप गेनर्स में टेक महिंद्रा और साथ ही HCL technologies, ये दो नाम तो आप फिलहाल देख ही सकते हैं। एक बार राहुल आपसे समझना चाहेंगे कि क्या नज़रिया रखते हैं आप IT counters पे, क्या यहाँ पे भी एक डिफेंसिव बेट लिया जा सकता है?
तो दो स्टॉक्स आई में, एक तो परसिस्टेंट सिस्टम्स तो चार्ट्स पे एक्सेलेंट लग रहा है, ये वो तो नो ब्रेनर है क्योंकि ऑल टाइम हाई के पास है। एक और स्टॉक जो अच्छा लग रहा है चार्ट्स पे वो जो है टीसीएस। टीसीएस अगर एक लॉन्ग इनिशिएट करना चाहते हैं थर्टी टू फिफ्टी के आसपास एक लॉन्ग इनिशिएट कर सकते हैं, एक अच्छा राउंडिंग बॉटम वाला डिमांड जोन है वहां पे। और दूसरा परसिस्टेंट सिस्टम्स, HCL tech पे भी एक अच्छा पैटर्न फॉर्मेशन बन रहा है बट अभी तक बना नहीं है तो उस पर वेट करेंगे थोड़ा। टीसीएस थर्टी टू फिफ्टी देख सकते हैं और परसिस्टेंट सिस्टम्स करंट लेवल पे। एक और बात, IT finally ऐसे लग रहा है कि वो जो बेयर मार्केट चल रहा था इतना टाइम से उससे बाहर निकल रहा है, तो अगर थोड़ा लम, लंबा टेन्योर है किसी के नजर में तो IT बीज में एक एसआईपी जैसे भी कर सकते हैं, क्योंकि फाइनली IT लग रहा है कि बेयर मार्केट से निकल के अपसाइड की तरफ जाने की संभावना है।
ठीक है, IT stocks पर ये व्यू, लेकिन मंदार जी आप।